ओम गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको खास पूर्णिमा के दिन के लिए एक अत्यंत सरल, आसान लक्ष्मी प्राप्ति के टोटके के बारे में बताने जा रही हूँ, जिसका प्रयोग करने से आपको अपार धन, दौलत और पैसा मिल सकता है और सदैव लक्ष्मी माता की कृपा और आशीर्वाद बना रहता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह लक्ष्मी प्राप्ति टोटका इतना सरल है कि इसका प्रयोग एक बच्चा भी आसानी से और बिना परेशानी से पाँच मिनट में कर सकता है और इसका प्रयोग करने के लिए किसी भी प्रकार के मंत्र, स्तोत्र बोलने की आवश्यकता नहीं है। केवल जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, आपको सिर्फ उतना ही करना है। पूर्णिमा के दिन आपको सवेरे स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करके 10 बजे के करीब एक पीपल के पेड़ के पास जाना है। फिर पीपल के पेड़ के सामने हाथ जोड़कर लक्ष्मी माता को दिल से प्रार्थना करनी है कि आपकी धन, दौलत, पैसा, संपत्ति, ज़मीन या जायदाद के बारे में सारी परेशानियां दूर होकर आपको मनचाहा धन, दौलत और संपत्ति प्राप्त हो जाए। बस केवल आपको इतना ही करना है। यह टोटका आपको अत्यंत सरल लगेगा, लेकिन यह एक बहुत ही प्रभावी लक्ष्मी प्राप्ति का प्रयोग है। एक विशेष सूचना है कि स्वच्छता का हमेशा पालन करें। स्वच्छता लक्ष्मी माता को अत्यंत प्रिय है और स्वच्छ स्थानों पर ही लक्ष्मी माता का वास रहता है। स्त्रियों ने अपने मासिक काल के दौरान इस प्रयोग को नहीं करना है। यह एक पूर्णिमा के दिन करने का प्रयोग है, लेकिन अगर आप चाहे तो इस प्रयोग को बार-बार या हर पूर्णिमा के दिन भी कर सकते हो।
अगर आप यह प्रयोग सच्चे दिल से या आत्मविश्वास से करोगे तो आपको ज़रूर सफलता प्राप्त हो जाएगी। मित्रों, इस वीडियो का अंग्रेज़ी आर्टिकल आप हमारी साइट Prophet666.com पर देख सकते हो। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।